नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको क्रूस से पत्तियाँ बनाने के लिए बताऊँगी। तो देखिए, इस तरीके से हमें फंदे फंसा लेने हैं और क्रूस में से बनाना है इस तरीके से। देखिए, सिंपल सिंपल जो जाली बनती है उस तरीके से हमें देखिए इस तरीके से बनाते जाना है। दस बारह घर बना लेंगे हम, देखिए इतना लंबा, ताकि हम इसे राउंड करें तो एक छोटा सा यहाँ पे देखिए तीन घर नीचे जाएँगे और फिर सिलाई को डालेंगे, क्रूस को इस तरीके से डालेंगे तो देखिए यहाँ पे गोल सा राउंड बन जाएगा। उसके बाद फिर हम यहाँ पे इसे पलट लेंगे इस तरीके से, अपनी तरफ कर लेना है, पलट लेना है। फिर होल में इस तरीके से एक फंदा फंसाएंगे क्रूस में और फिर एक सिंपल सा लपेटेंगे और फिर इस होल में जाके हमें फंदे निकाल लेंगे देखिए, और फिर इस तरीके से घटा देना है। देखिए फिर से हम यहाँ पे दो घर बनाएंगे, फिर यहाँ पे दो फंदे घुमाएंगे, फिर से उसी होल में डालेंगे और फिर इस तरीके से दो बार हम इसे निकालेंगे और ये किए लास्ट में तीसरी बार। फिर से हमें यहाँ पे तीन घर बनाना है और तीन बार लपेटना है क्रूस में, उनको हम तीन बार लपेटेंगे और यहाँ पे हम तीन बार फंदे निकालेंगे। देखिए एक, दो, एक ये तीन, तीन बार निकाल लिए, एक ये लास्ट वाला है तो उसे भी हमें निकाल देना है उस टाइम पे ही। और उसके बाद फिर यहाँ पे फिर से तीन फंदे बनाएंगे और यहाँ पे सॉरी चार फंदे बनाएंगे, चार बार लपेटेंगे। इस तरीके से बनाना है आपको। देखिए इस तरीके से हम बना लेंगे तो कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। अब हम घटाते जाएंगे, जैसे चार घर बनाते तीन, दो, तीन, चार किए तो अब हम वापस से तीन करेंगे तो इस तरीके से तीन घर उस क्रूस से बीनेंगे और तीन फंदे फंसाते हुए यहाँ पे हम बीच में भी तीन फंदे निकालेंगे। देखिए इस तरीके से। उसके बाद फिर दो करेंगे तो फिर दो बार हम धागा लपेटेंगे। इसी तरीके से आपको बीच वाली पत्तियां का बना लेनी है। फिर एक, दो, फिर दो फंदे फंस लपेटेंगे क्रूस में और फिर यहाँ पे दो बार निकाल लेंगे इस तरीके से। और ये लास्ट वाला है उसे बीन लेंगे, कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। देखिए फिर ये लास्ट में दो घर बीनने के बाद फिर हम इसे एक लेकर के, एक फंदे लेकर के यहाँ पे इसे निकाल देंगे।
तो फ्रेंड्स देखिए कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। आप इसे इस तरीके से भी अप्लाई कर सकती हैं। और नहीं तो फिर इसके ऊपर से हमें फिर से इसमें सिंगल क्रूसिया बनानी है। देखिए मैं आपको बता रही हूँ कैसे। तो देखिए एक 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 करके जो हमने बनाए हैं इस तरीके के होल, उसे में हम इसे क्रूस को डालेंगे और इस तरीके से निकालेंगे। देखिए एक एक करके करना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें करना है एक एक करके और उसे घटाते जाना है। इस तरीके से हमें इसे पूरी पत्ती में ये डिज़ाइन बनाएँगे, सिंगल क्रूसिया करेंगे। आपको अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछें, मैं आपको बताऊंगी। इस तरीके से फ्रेंड्स पूरे पत्ती में लगा देना है। बीच में जो है यहाँ पे देखिए सेंटर में जब हम बीच में आ जाएंगे तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा ट्विस्ट दूंगी इस डिज़ाइन में। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमें कंप्लीट करना है। अब जो है कि यहाँ बीच में देखिए इस तरीके से हमें बनाते जाना है और यहाँ पे मैं तीन घर एक्स्ट्रा बनाऊंगी और वापस से उसी जगह पे सबसे नीचे नहीं जाना है, उसी जगह हमें इसे गिरा देना है तो थोड़ा सा नोकीला बन जाएगा। फिर वापस से हमें उसी प्रोसेस को इस्तेमाल करते हुए पूरी पत्ती का जो है कवर कर देना है। इस तरीके से हमें बनाते जाना है। फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो वो आप तक पहुंच सके और आप उस वीडियो का देख करके इस्तेमाल कर सकें। और वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इस तरीके से हमें देखिए पूरे पत्ती को इस शेप में हम एक क्रूसिया करके बनाएंगे तो बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बनेगा। आप इसे किसी भी स्वेटर में या फिर दुपट्टे के साइड में आप लेस के तौर पे अप्लाई कर सकती हैं।
या फिर टेबल क्लॉथ में भी आप बना सकती हैं इस तरह के फ्लावर के पास में पत्तियाँ। तो फ्रेंड्स देखिए ये कंप्लीट हो चुका है। अब हमें इस होल में ही जाके इसे कंप्लीट करना है, फिनिश करना है और वापस से इसी डंटी में बढ़ाते जाना है। देखिए इस तरीके से, देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से कर लेंगे। उसके बाद फिर जो ये वाला है जो हमने दस बारह घर जो पहले बनाया था उसमें ही हमें पहले दो घर को इस तरीके से उसे कवर कर लेना है और थोड़ा नीचे आकर के फिर से हमें इसमें बारह पंद्रह घर, थोड़ा जितना भी आपको डिस्टेंस में फिर से वापस से पत्तियाँ बनानी है उतना आप इसमें फंदे बना लें इस तरीके से। और तीन फंदे एक्स्ट्रा बना के उसमें फिर आप इस इसे राउंड लगा करके वापस से यहाँ पे हम पत्तियाँ बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से, इस तरीके से आपको बनाना है। मैं और भी पत्तियाँ बना करके दिखा रही हूँ आपको। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने पांच पत्ती बनाया है। उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन पसंद आए होंगे। ये काफ़ी प्यारा सा डिज़ाइन है, पत्ती है देखिए। तो मेरी पूरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।